दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम NewsManthan के साथ मैं Urmilesh. ये सिर्फ दोस्तों राजस्थान की बात नहीं है जिसकी चर्चा मैं आज करने जा रहा हूँ। कमोबेश हाल के वर्षों में जितने विधानसभा चुनाव हुए हैं उसमें भारतीय जनता पार्टी के चुनाव प्रचार का एक जो पहलू है वो मैं समझता हूं कि राजनीतिक तौर पे आ, पार्टी के अंदर किस तरह की केंद्रीयता है, किस तरह का संकेंद्रण या केंद्रीकरण बढ़ा है, इसको बहुत ठोस तौर पे सामने लाती है। जैसे कर्नाटक में आपने देखा कुछ महीने पहले, आज वही स्थिति राजस्थान में आप देख रहे हैं। पहले छत्तीसगढ़ में देखा था हमने कुछ ही दिन पहले जब चुनाव संपन्न हुआ। जहां भी BJP का प्रादेशिक चुनाव हो रहा है, असेंबली के चुनाव में जहां BJP उतर रही है, वहां वहां प्रादेशिक नेतृत्व गायब हो जा रहा है। चुनाव प्रचार के दौरान प्रादेशिक नेतृत्व जो BJP का है वो हाशिए पर चला जाता है, ओझल हो जाता है। ऐसा लगता है कि परिदृश्य पर सिर्फ दो व्यक्ति, खासकर एक व्यक्ति NarendraModi जी, भारत के प्रधानमंत्री, सिर्फ वही दिखाई देते हैं और दूसरे नंबर पर amit shah, जो प्रदेश के बड़े नेता हैं, जो विधानसभा में जिनकी अहम भूमिका होगी, सरकार बनने पर वो मुख्यमंत्री बनेंगे, विपक्ष में आने पर वो विपक्ष के नेता बनेंगे। तो इन नेताओं की स्थिति इतनी कमजोर हो जाती है कि उनको आम जनता के बीच assembly elections में वे नजर भी नहीं आते, उनका कोई मतलब नहीं रह जाता है। ऐसा लगता है कि केवल वो अपने चुनाव क्षेत्र में, आसपास के कुछ चुनाव क्षेत्रों में या अधिक से अधिक जिले में, मंडल में वो नजर आते हैं, लेकिन जो प्रांत के स्तर पर, पूरे प्रदेश के स्तर पर जो एक छवि उभरनी चाहिए प्रादेशिक नेतृत्व की, वो गायब हो जाती है। तो सबसे बड़ी जो कैजुअलिटी NarendraModi जी और amit shah जी के राष्ट्रीय स्तर पर, राष्ट्रीय क्षितिज पर उभरने के साथ जो एक दिखी है प्रादेशिक नेतृत्व की, सबसे बड़ी दुर्घटना के शिकार वो हुआ है BJP में, वो गायब हो गया है। केंद्रीय नेतृत्व ही हर जगह हावी होता है। ये आमतौर पे अगर आप देखें ये ट्रेंड, congress चाहे जितनी लंबी पार्टी रही हो, उसका इतिहास बहुत लंबा है, भारतीय जनता पार्टी से तो बहुत ज्यादा है, लेकिन कमोबेश राज्यों में congress ने लंबे समय तक प्रांतीय नेतृत्व को न केवल जीवित रखा बल्कि उनको महत्व दिया। बीच के कुछ वर्ष ऐसे थे जब वाकई प्रांतीय नेतृत्व को वहां भी कमजोर किया गया, जिसको चाहते थे उसको मुख्यमंत्री बना देते थे, अचानक मुख्यमंत्री को उठा हटा देते थे। लेकिन इसके बावजूद जो प्रांतीय नेता थे वो काफी महत्वपूर्ण बने रहते थे। BJP हाल के दौर में जब से ये समझ में आया पार्टी के योजनाकारों को, खासकर चुनाव रणनीतिकारों को, कि BJP अगर चुनाव कहीं जीत सकती है तो सिर्फ नरेंद्र मोदी के करिश्मे से, उनके भाषणों से, उनके कौशल से, क्योंकि टेलीविजन में और तमाम प्रचार जो सामग्री है, जो प्रचार का तो तंत्र है पूरा, उसके जरिए BJP में जिस एक व्यक्ति की मूर्त सबसे ज्यादा ताकत के साथ, सबसे ज्यादा आकर्षण के साथ पूरे देश के सामने स्थापित की गई है, वो है नरेंद्र मोदी। एक ही व्यक्ति, और बाकी में थोड़ा बचा तो amit shah. तो इन दो लोगों की छवि का निर्माण जिस तरह से टेलीविजन के जरिए, मीडिया के जरिए, सोशल मीडिया के जरिए और अन्य तमाम संसाधनों के जरिए हुआ है, उसमें BJP का जो प्रांतीय नेतृत्व है वो वाकई गायब हो गया है। राजस्थान के चुनाव में अगर आप देखें तो vasundhra raje से लेकर के और बहुत सारे पार्टी के ऐसे नेता थे जो उभर कर सामने आते, लेकिन क्या मजाल कि कोई प्रांतीय नेता उभर कर सामने आया और आने की किसी ने चेष्टा भी की तो उसको दबा दिया गया। आपको याद होगा vasundhra raje के बहुत सारे समर्थकों को शुरू में टिकट ही पार्टी ने नहीं दिया, कईयों का टिकट काट दिया। बाद के दिनों में जब वसुंधरा ने पूरी तरह एक तरह से सरेंडर कर दिया सेंट्रल लीडरशिप के सामने, तब ओबलाइज किया गया और कुछ लोगों को टिकट दे दिया गया, बल्कि ज़्यादातर लोगों को दे दिया गया। अब vasundhra raje के बारे में माना जाता रहा है कि वो एक दिग्गज नेता हैं राजस्थान की। भैरव सिंह शेखावत के बाद राजस्थान की सियासत में अगर BJP की तरफ से कोई नेता उभर कर आया, सितारा, एक स्टार लीडर की तरह, स्टार कैंपेनर की तरह, तो वो vasundhra raje. लेकिन इस चुनाव में vasundhra raje अपने आसपास के क्षेत्र में केवल हैं, या जहां उनको बुलाया जाता है वहां चली जाती हैं। अगर रैलियों में जाती भी हैं तो प्रधानमंत्री और amit shah जहां बैठे हों, मान लीजिए amit shah जी की रैली में गई या narendra modi जी की रैली में गई, तो वो बस एक, एक भाषण अपना पाँच मिनट का दिया, ख़त्म किया और बाद में प्रधानमंत्री मोदी का भाषण होता है, जनता चली जाती है उठकर। तो ये जो एक स्थिति बनी है भारतीय जनता पार्टी में, वो राजस्थान के चुनाव में भी दोस्तों खूब साफ ढंग से दिखी है कि प्रांतीय नेतृत्व को केंद्रीय नेतृत्व ने एक तरह से समेट दिया है। तो ये जो डेमोक्रेटिक जो एक सेटअप है पार्टी का, जो एक संरचना में जो लोकतांत्रिकता होनी चाहिए पार्टी में, वो धीरे-धीरे गायब हुई है, उसका विलोप हुआ है।
congress पार्टी में जो विलोप लंबे समय तक दिखाई दिया था एक दौर में, अगर आप देखें तो वो रिवाइव कर रहा है। फिर से जो प्रांतीय नेतृत्व है, प्रांतीय नेता हैं, वो उभर रहे हैं। अब सीतारमैया का उभरना कर्नाटक में, डी शिव कुमार का उभरना, तेलंगाना में रेवंत रेड्डी का उभरना, इसके अलावा छत्तीसगढ़ में भूपेश बघेल का उभरना। लेकिन आप क्या ने, क्या आपने छत्तीसगढ़ में देखा कि रमन सिंह कहीं प्रांतीय स्तर पर नजर आए या कोई दूसरा और नेता नजर आया? पूरा चुनाव नरेंद्र मोदी बनाम भूपेश बघेल हो गया। तो यह भी अजीब स्थिति है कि congress के प्रांतीय नेता के, के सामने मुकाबले में नरेंद्र मोदी का चेहरा। मैं समझता हूं कि राजस्थान का चुनाव हो या छत्तीसगढ़ का चुनाव हो या मध्य प्रदेश का, मध्य प्रदेश में भी वही स्थिति थी। BJP के पास एक से एक नेता हैं, लेकिन shivraj singh chouhan ठीक है, चूंकि वो मुख्यमंत्री हैं इसलिए उनका चेहरा तो आया और वाकई आया, इसमें कोई दो राय नहीं। एकमात्र shivraj singh chouhan ही एक्सेप्शन है कि उनको डाउनसाइज करने की जो कोशिश शुरू में की गई उसको उन्होंने एक तरह से रजिस्ट किया और रजिस्ट किया और वो फिर वो सामने उनको लाना पड़ा। लेकिन इसके बावजूद जहां जरूरत पड़ी उनकी हैसियत भी दिखा दी गई। ऐसा नहीं है कि जो वो चाहे चुनाव में वो वही हुआ, ऐसा नहीं है। सेंट्रल लीडरशिप सबसे ऊपर थी। तो इस चुनाव में जो राजस्थान में हमें दिखाई पड़ा दोस्तों, इसका नतीजा क्या निकलता है, पार्टी पर कितना असर पड़ता है और जनता पर किसका इसका कितना असर पड़ता है, ये मुझे लगता है कि मतदान का जो नतीजा आएगा उससे परिलक्षित होगा। हो सकता है कि BJP की ये स्ट्रेटजी 2024 के लोकसभा चुनाव के मद्देनजर हो कि हमें नरेंद्र मोदी जी को ही हर प्रदेश में स्थापित करना है ताकि प्रधानमंत्री के नाम पर पूरे देश में वोट मांगा जाए। एक तरह की केंद्रीयता, एक तरह की ऐसा लगता है कि जैसे पूरे देश में राष्ट्रपति प्रणाली की सरकार बनाने की मंशा। मैं नहीं जानता कि आखिर मंशा है कि नहीं है, लेकिन संकेत तो जरूर मिलते हैं। तो दोस्तों आज इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।